हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish MotoHub में। आज हम बात करने वाले all new Hyundai Creta facelift के बारे में। कल मैंने आपको इसका वॉक अराउंड दिखाया था, आज डिटेल में बात करेंगे पावर फिगर्स, प्राइसिंग के बारे में। तो इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है दस लाख सत्तानवे हज़ार एक्स शोरूम से स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है बीस लाख पंद्रह हज़ार एक्स शोरूम तक। सीधे कॉम्पिटिशन देती है Kia Seltos, Grand Vitara, Tata Harrier और होंडा एलिवेट जैसी गाड़ियों को। अब भाई इसके अंदर Adas, 360 डिग्री कैमरा जैसे फीचर्स आ चुके हैं, मतलब अपने सेगमेंट की और भी ये टॉप सेलिंग रहने वाली है। अब अब बात की जाए इसके वेरिएंट्स की, तो यहाँ पे चेंजेस हुए हैं। तो अब आपको इसके अंदर E, E X, S, S optional, ये एक नया वेरिएंट आ चुका है। इसके ऊपर आता है S X tech, S X और एस एक्स ऑप्शनल, मतलब दो वेरिएंट यहाँ पे न्यू ऐड किए गए हैं। अभी आप देख रहे हैं इसके top end S X optional variant को। आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करते हैं क्या कुछ आपको इसके अंदर मिलने वाला है। तो यहाँ पे आपको manual, D C T, I V T, automatic सारे ट्रांसमिशन आपको मिलेंगे। इंजन की बात की जाए तो यहाँ पे आपको तीन इंजन चॉइसेस देखने को मिल जाएंगी। 1.5 लीटर का पेट्रोल, 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर का डीजल इंजन। अभी आप देख रहे हैं इसके 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन को, जो निकाल के देता है 115 bhp और 143 Nm का टॉर्क। पेट्रोल में 14 से 15 और डीजल में आप 21 से 22 तक का माइलेज निकाल सकते हैं। की की बात की जाए तो पहले की तरह आपको सेम स्मार्ट की मिलेगी, जिसके अंदर लॉक, अनलॉक, यहाँ पे बूट को अनलॉक करने का बटन और इस बटन को प्रेस करके रखेंगे तो आपका इंजन भी स्टार्ट हो जाएगा। पीछे मिलती है आपको Hyundai की ब्रांडिंग। तो दोनों ही सेम की आपको पहले की तरह मिलने वाली है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में। तो सेंटर में आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का नया लोगो, यह पूरा हो चुका है सिल्वर फिनिश में। नीचे आपको मिलता है 360 कैमरा। ग्रिल की बात की जाए तो पूरी तरह से इसकी ग्रिल चेंज कर दी गई है, काफ़ी मस्कुलर लग रही है पहले से। यहाँ पे ये डार्क रूम आप देख रहे हैं एंड ऊपर देखेंगे आपको मिल जाते हैं यहाँ पे कनेक्टिंग डीआरएल, जो कि आजकल का ट्रेंड चल चुका है ना, काफ़ी बेहतरीन लग रहे हैं जलने के बाद। और इससे पहले ये चीज़ आप Hyundai Verna के अंदर देख चुके हैं। यहाँ सेंटर में आपको मिलेगी टायर इंडिकेटर की प्लेसमेंट, जो कि एलईडी रहेगी। नीचे आपको एलईडी हेडलैम्प देखने को मिल जाते हैं, जिनका थ्रू आप, अब आपको काफ़ी बढ़िया सा देखने को मिल जाएगा। कोई फॉग लैम्प्स अब आपको नहीं मिलेंगे क्रेटा के अंदर। सेंटर में नीचे बम्पर में आप देखेंगे यहाँ पे Adas का जो है आपको रडार दिया गया है और यहाँ विंडशील्ड पे मिल जाएगा कैमरा। तो Adas आ चुका है लेवल 2 का। यहाँ पे नीचे देखेंगे तो 190 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस है और फ्रंट में भी पार्किंग सेंसर आ चुके हैं भाई। तो देख लीजिए चार पॉइंट्स आपको सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। सिल्वर फिनिश में मिलती है सामने की तरफ स्किड प्लेट। ऊपर बोनट की बात की जाए तो काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस हैं। यहाँ पे डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो रूफ के ऊपर आप पहले की तरह पैनोरामिक सनरूफ, रूफ रेस और पीछे मिलता है आपको शार्क फिन एंटीना। एंड ये तो हो गई फ्रंट प्रोफाइल की बात। आप चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ और देखते हैं साइड प्रोफाइल में क्या कुछ चेंजेस हुए हैं। तो साइड प्रोफाइल में सिर्फ एक ही चीज़ चेंज हुई है, वो है इनके एलॉयज़ का डिज़ाइन। पहले भी आपको 17 इंच के मिलते थे, अभी भी 17 इंच के मिलेंगे, बस इनका डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज है। डायमंड कट एलॉयज़ हैं। अगर डायमेंशंस की बात की जाए तो तैंतालीस सौ एम एम लेंथ है, सत्रह सौ नब्बे एम एम इसकी विड्थ है। और यहाँ पे देख लीजिए Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का लोगो मिलेगा सेंटर में।
जेके के आपको मिलते हैं टायर। अगर इसके टायर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पे देख लीजिए जेके के टायर और 215 60 8 17 का मिल जाएगा टायर सेक्शन। चारों पहियों में आपको मिलेगी डिस्क ब्रेक, यहाँ पे आपको पूरे में दी जा रही है क्लैडिंग। अब बात करते हैं इसके आउटसाइड मिरर्स की, जो आपको मिलने वाले बॉडी कलर्ड एंड इसके अंदर एक चीज ऐड हो चुकी है, वो है ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर। साइड से कोई भी आएगा ना तो यहाँ पे ये इंडिकेट करेगा। इसी के अंदर आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर और 360 कैमरा की प्लेसमेंट। 2610 mm का है व्हील बेस, स्पेस आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगा। नीचे भी आपको रनिंग बोर्ड देखने को मिल जाता है। ये इसके chrome door handles request sensor के साथ में कीलेस एंट्री आपको मिलेगी। ऑल फोर डिस्क ब्रेक मिलेंगे Hyundai Creta के अंदर, वो भी स्टैंडर्ड। एंड पीछे भी आप पूरे में क्लैडिंग देख सकते हैं। आप चलिए इसका दिखाता हूँ फ्रंट डैशबोर्ड। भाई यहाँ पे देख लो क्या चेंज किया है Hyundai ने, एक नंबर का लग रहा है, मतलब इतना प्रीमियम लग रहा है अंदर बैठने के बाद। अभी दिखाऊंगा प्रॉपर। ऊपर रूफ में आपको रूफ रेल्स, पैनोरामिक सनरूफ और पीछे मिलता है आपको शार्क फिन एंटीना। अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर से भी देख लीजिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज की गई, जैसे कि इसके connecting tail lamps, high mount stop lamp पहले आपको नीचे मिलता था, अब हो चुका है ऊपर। एंड ऊपर से बात करते हैं तो यहाँ पे shark fin antenna, roof rails, ये इसका स्पॉइलर, यहाँ पे high mount stop lamp, defogger, wiper सारी प्लेसमेंट, ये इसके कनेक्टिंग टेल लैम्प्स जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। यहाँ पे Hyundai की ब्रांडिंग है जो कि अंदर प्लेस हो चुकी है टूसॉन की तरह। यहाँ पे रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट, यहाँ पे देखेंगे क्रेटा की बैजिंग है और उस साइड आपको मिल जाती है एस एक्स वेरिएंट की बैजिंग। नीचे देखेंगे तो सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट, यहाँ पे आपको मिल जाएगी रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट। नीचे आपको पूरा suspension setup, exhaust tail pipe and इधर से आप डलवाएंगे पेट्रोल और डीजल। यहाँ पे आपको मिल जाता है 50 लीटर की टैंक कैपेसिटी। तो भाई ये देख लो इसके कनेक्टिंग टेल लैम्प्स, इसी के अंदर आपको मिल जाती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट एंड पहले से काफ़ी बेहतर लग रहे हैं इसके रियर लुक्स। आप चलिए इसका बूट ओपन करते हैं तो यहाँ पे मिलेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन, जिसको प्रेस करके आप अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं। पहले की तरह सेम 433 लीटर का बूट इसमें से यहाँ पे दिया जाता है। यहाँ पे मिलेगा आपको बूट लाइट, अंदर देखेंगे तो यहाँ पे मिलेगा सब वूफर, तो 8 स्पीकर्स का प्रीमियम साउंड सिस्टम मिलता है टॉप वेरिएंट के अंदर। एंड अंदर देखेंगे तो यहाँ पे स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। 60-40 रेशियो में इसकी सीट हो जाएंगी फोल्ड एंड ऊपर आपको मिल जाती है यहाँ पे पार्सल ट्रे। अब चलिए इसके बूट को करते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। तो ये रहा इसके क्रोम डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो डुअल टोन कलर में आपको मिलेगा और इसका जो कलर है थोड़ा सा चेंज किया गया है। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं विंडो सनसेट्स जो कि पहले से आते थे। यहाँ पे डोर ओपनर, पाउंडो के कंट्रोल्स, यहाँ पे बोस की स्पीकर्स, यहाँ पे बॉटल होल्डर और यहाँ पे देखेंगे पूरा सॉफ्ट टच फिनिश है साइड में। रियर कैबिन में इतना कुछ लेग रूम, हेड रूम और पीछे आपको मिलते हैं हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं। ऊपर आपको मिलती है पैनोरामिक सनरूफ। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस चेक करेंगे। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है, नी रूम, लेग रूम और अंडर थाई सपोर्ट देख लीजिए। सेंटर में आपको rear AC vent, type C के दो चार्जिंग पोर्ट, कुछ स्पेस यहाँ पे आपको मिलेगी। एंड ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल, यहाँ पे एलईडी लाइट्स आपको मिलने वाली है पहले की तरह सेम। पीछे आपको मिलते हैं दो दो हेडरेस्ट, इसके अंदर आपको कुशनिंग भी मिलेगी। सेंटर में आपको दिया जाता है आर्म रेस्ट, काफ़ी बढ़िया ये कंफर्टेबल रहती हैं।
अब भाई देख लो इसका फ्रंट डैशबोर्ड पहले से काफ़ी प्रीमियम हो चुका है। दोनों डिस्प्ले आपस में मर्ज कर दी गई, दोनों कनेक्टेड हो चुकी हैं, जिसकी वजह से और भी प्रीमियम लग रही है। आगे बैठ के पूरा कवर करते हैं एक एक चीज़ को। इस डोर को करते हैं बंद और यहाँ पे आपको मिल जाएगा रिक्वेस्ट सेंसर, कीलेस एंट्री आपको मिलती है। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको मिलने वाला है डुअल टोन कलर में। पहले आपको थोड़ा सा व्हाइट कलर यहाँ पे फिनिश दी जाती थी, अब थोड़ा सा लाइट ग्रे है। यहाँ पे डोर ओपनर, चारों पाउंडों के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक के बटन, यहाँ से आप ओ आर को फोल्ड एंड एडजस्ट कर सकते हैं पहले की तरह सेम। यहाँ पे पूरा ये सॉफ्ट टच फिनिश, नीचे आपको बोस की ब्रांडिंग, बोस के स्पीकर्स, यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा स्पेस, यहाँ पे आपको मिल जाएगी ट्विटर्स की प्लेसमेंट। आगे के जो हेडरेस्ट हैं वो भी आपको मिलेंगे एडजस्टेबल, लेदर की सीट्स। ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड एंड इसके अंदर सिक्स एयरबैग आते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगी सीट्स में उसकी बैजिंग। अंडर थाई सपोर्ट की बात की जाए तो अभी चेक करके बताता हूँ। तो ये देख लो भाई, अच्छा खासा आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। इलेक्ट्रिक सीट्स आपको यहाँ पे मिलेंगी, सिक्स वे आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं। और ये वेंटिलेटेड सीट्स हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे उनके बटन। अगर नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है फ्यूल कैप ओपनर, यहाँ पे मैनुअल ए बी सी पेडल्स, यहाँ से आप अपना बोनट खोल सकते हैं। ऊपर की बात करें तो यहाँ पे engine start stop button, idle start stop, यहाँ पे फ्रंट पार्किंग सेंसर का ट्रैक्शन कंट्रोल, हेडलाइट लेवलर और ये रहे इसके एसी के वेंट्स जो पहले से चेंज हो चुके हैं। अब चलिए अंदर बैठते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा कुछ आप प्रीमियम सा फील करेंगे। अब चलिए जल्दी से गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं। तो साइड में आपको मिलता है engine start and stop button, गाड़ी को कर देते हैं स्टार्ट यहाँ से। और ये देख लो भाई, यहाँ पे जो पूरा क्लस्टर और टच इंफोटेनमेंट सिस्टम है एक ही में मर्ज है। और ये टूसॉन वाला यहाँ पे आ चुका है, जैसा कि आपने देखा है, काफ़ी प्रीमियम लगता है देखने में, मतलब है डिजिटल लेकिन यहाँ पे एनालॉग आपको दिया जाता है डायल। साइड में आपको स्पीडोमीटर, एक तरफ आपको टैकोमीटर और इसके अंदर एक खास फीचर भी आता है कि जिधर का आप इंडिकेटर देंगे उधर का कैमरा भी ऑन हो जाएगा। बीच में आपको मिल जाती है एम आई डी, जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। यहाँ से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। Trip A, trip B, mileage, range, T P M S, सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। बाकी Adas की इन्फॉर्मेशन भी यहीं शो करने वाला है। पांचों सीट बेल्ट के रिमाइंडर यहाँ पे शो करेगा। तो पहले से काफ़ी प्रीमियम लग रहा है इसका क्लस्टर। और जिस खास फीचर के बारे में बात कर रहा था, तो जिधर का इंडिकेटर आप देंगे ना तो उधर का कैमरा हो जाता है ऑन, जिससे कि आपको टर्न करने में और ट्रैफिक में बहुत आसानी रहने वाली। ये देख लीजिए, राइट साइड का दिया तो यहाँ पे राइट साइड का कैमरा जो है ऑन हो चुका है। ये तो हो गई क्लस्टर की बात। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की, जिसका कलर पहले से चेंज किया गया है, अब हो चुका है ग्रे फिनिश में। सेंटर में आपको Hyundai की ब्रांडिंग मिलेगी, साइड में आपको सारे कंट्रोल्स और यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। अगर इसके एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आपको मिलता है लीवर, जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों तरह से एडजस्ट कर सकते हैं, ऊपर नीचे आगे पीछे। Adas, क्रूज कंट्रोल और मल्टीमीडिया के सारे कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं इसके स्टीयरिंग के ऊपर। यहाँ पे वाइपर, इधर आपको हेडलैम्प के कंट्रोल्स। ये तो स्टीयरिंग के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे आपको मिलेगा भाई 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, पहले की तरह सेम है, बस यहाँ पे ये थोड़ा सा कनेक्ट कर दिया है इसको, जिसकी वजह से और भी प्रीमियम लग रहा है। Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth सब कुछ आप इसमें चला सकते हैं पहले की तरह सेम। अब आ चुका है इसके अंदर 360 कैमरा। बाकी यूजर इंटरफेस और टच रिस्पॉन्स काफ़ी स्मूथ है इसका। यहाँ पे मिलेगा आपको कैमरे का बटन, जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो काफ़ी क्लियर कैमरा आपको मिल जाता है Hyundai Creta के अंदर।
अभी ये रियर का व्यू दिखा रहा है, जैसे आप इस बटन को प्रेस करेंगे तो ऐसा कुछ पूरा व्यू दिखने वाला है। डिफरेंट एंगल से आप इसको देख सकते हैं, जिससे कि ट्रैफिक में और पार्क करने में आपको काफ़ी आसानी रहने वाली है। बाकी नेविगेशन वगैरह इनबिल्ट इसके अंदर आता है, बाकी क्लाइमेट कंट्रोल को भी आप यहीं से ऑपरेट कर सकते हैं। एंड नीचे साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाती है ब्राउन फिनिश, जो कि इसके इंटीरियर को और भी प्रीमियम बना रही है। नीचे आपको मिलते हैं एसी के वेंट्स और यहाँ पे आपको टच इंफोटेनमेंट सिस्टम और एसी के सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। नॉब मिलते हैं आपको वॉल्यूम के लिए, ऊपर देख लीजिए बटन दिए गए इस टच इंफोटेनमेंट सिस्टम के, यहाँ पे हैजार्ड का स्विच है और नीचे आपको मिल जाता है ऑटोमेटिक एसी के सारे कंट्रोल्स। नीचे की बात करें तो यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट, यूएसबी पोर्ट, यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग पोर्ट दिया जा रहा है। और ये इसका 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, आप इसको आई वी टी, डी सी टी में भी ले सकते हैं। साइड में आपको वेंटिलेटेड सीट्स के सारे बटन देखने को मिल जाएंगे, यहाँ से आप इसको कम ज़्यादा या बंद कर सकते हैं। दोनों साइड आपको मिल जाता है वेंटिलेटेड सीट्स। यहाँ पे आपको electronic power brake, auto hold का बटन, दो कप होल्डर, यहाँ पे आर्मरेस्ट, इसके अंदर भी आपको डीप स्टोरेज दिया गया है। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो कूल्ड ग्लव बॉक्स है, स्पेस भी आपको काफ़ी अच्छा सा देखने को मिल जाएगा। ऊपर भी आपको अब स्पेस देखने को मिलता है Hyundai Creta के अंदर। यहाँ पे आपको मिलेंगे एम्बिएंट लाइट, ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे ऐसी कुछ फिनिश, साइड में आपको एसी के वेंट्स, फ्रंट डैशबोर्ड में आपको मिलेगा एक सबवूफर एंड ऊपर देखेंगे ऑटो डिमिंग आईआरवीएम। इधर सनवाइजर में कोई मिरर नहीं है, अगर को ड्राइव साइड की बात की जाए तो यहाँ पे जरूर मिलेगा। यहाँ पे लाइट के सारे कंट्रोल्स, यहाँ पे सन ग्लास होल्डर और यहाँ पे आपको दिया गया है पैनोरामिक सनरूफ का बटन। मून रूफ, सनरूफ दोनों तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। चलिए इसको क्लोज कर देते हैं। एंड विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगी Hyundai Creta में। 6 एयरबैग आते हैं फ्रंट में, कर्टेन एयरबैग सीट्स पे, तो सेफ्टी के पर्पज से काफ़ी बढ़िया है। आप चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके safety features और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको A B S with E B D, central locking, power door locks, seat belt warning, traction control, tyre pressure monitor system, vehicle stability control, engine immobiliser, crash sensor और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं 6 एयरबैग। प्राइसिंग की बात की जाए तो अभी आप देख रहे हैं इसके एस एक्स ऑप्शनल वेरिएंट को मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में 17,24,000 एक्स रूम और लगभग 19,20,000 रुपए की ऑन रोड Lucknow पड़ने वाली है। तो ये थी all new Hyundai Creta facelift. कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में एक बार जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। And special thanks to B R Hyundai Mahanagar Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Hyundai cars, visit this showroom. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।